इस वीडियो में हम डीबगिंग देखेंगे कैसे हम डीबग कर सकते हैं कोई error को कोई problem को तो console.log से तो आपने कई बार डीबग करके देखा होगा तो मैं यहाँ पे एक simple constant put कर रहा हूँ ABC एक function लिख रहा हूँ जिसमें मैं get name में name return कर रहा हूँ जो वो simple सा एक function है जो वो input लेता है वो ही return करता है अब मैं इसको call करूँगा यहाँ पे मैं global variable put कर दूँगा तो यह simple सा एक code आ गया है यहाँ पे यह print भी हो रहा है जैसा accepted है कि हम कह रहे थे ABC आएगा यहाँ पे आप sources tab में जा सकते हो और app.js को open कर सकते हो तो इसके लिए आपको command P या control P इस तरह से कुछ shortcut use करके भी app.js open कर सकते हो अब यह code आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो इसमें आप यहाँ पे click करके जैसे 10th line पे breakpoint बना सकते हो तो first चीज है breakpoint breakpoint है एक ऐसी चीज है जिस पे आप pause ले सकते हो यानि यहाँ पे आके आपका browser code को रोक देगा ठीक है जैसे आप एक review लेना चाहरे हो उस चीज का और आपका browser यहाँ पे hang हो जाएगा यहाँ पे आपको global variables दिख रहे होंगे और भी चीज़ें हम explore करेंगे क्या क्या है तो यहाँ script में global variable your name तो दिख रहा है यह आपके app.js के global variables दिखाएगा अब यहाँ पे कुछ buttons है उनको एक एक करके explore करते तो जैसे यहाँ पे यह review है इसको चला दोगे तो यह play हो जाएगा तो वो सीधे यहाँ पे print हो गया इस पे चला जाएगा लेकिन कुछ और छोटे function है जैसे step in यह एकदम इक-एक step चलेगा जैसी आप इसको click करोगे तो suppose यह कैसे get name में चला गया क्योंकि get name सबसे पहले call हो रहा है फिर उसके अंदर एक-एक line यह execute करेगा तो यहाँ आपको local variable भी दिख रहे है name दिख रहा है this generally हर function हर JavaScript में होता ही है तो name में आपको दिख रहा है ABC तो एक-एक करके आप variable की value भी check कर सकते हो यहाँ उपर एक watch section है यहाँ पे आप वो variables देख सकते हो जिनको आप एक तरसे console log की तरह करवाना चाहते हो तो वो सारे variables भी आप देख सकते हो यहाँ पे step out और ऐसी चीज़े भी हैं जिससे आप वापस जा सकते हो generally इतनी useful नहीं है एक और बार आप click करोगे तो आप next line के आगया आगया तो return value भी आपको बता रहा है name भी आपको बता रहा है एक और बार आप जाओगे तो आप log function पे चलेगा क्योंकि यह एक तरह से पीछे जा रहा है जैसे आपको पता होगा programming में पहले अंदर वाले function चलते हैं फिर बाहर वाले चलते हैं फिर उससे बाहर वाले तो उस तरह से execute हो रहा है एक एक step एक और बार रन करोगे तो शायद पूरा प्रोग्राम और यहां console पे प्रिंट हो गया थोड़ा सा और complex code लेते हैं जिसमें थोड़ा debugging का फायदा हमको लगेगा तो मैं एक person object बना रहा हूँ इसमें मैंने जैसे name property लिए और function यह जो get name है इसको भी हम यहां use करेंगे तो मैं इसमें भी name equal to this.name put कर देता हूँ थोड़ा सा इसको complex बनाने के लिए उपर से कोई name आया लेकिन उसको overwrite कर रहे है this.name से और यहां पे मैं get name function को as it is उपर वाली definition के equal कर देता हूँ थोड़ा सा code complex हुआ अब आप person.get name use करोगे और उसमें जो उपर your name जो global variable है वो put कर दोगे तो इस window में जाके refresh करोगे code थोड़ा change breakpoint अलग हो गए क्योंकि line change हो गई है उसको आप हटा सकते हो क्लिक करके वापस 16 पे क्लिक करके एक नया breakpoint बनाईए यहां watch में भी आप variable बदल सकते हो जैसे name के जगे है मैं this.name और एक add कर रहा हूँ तो दोनों अभी खाली है क्योंकि अभी आप 16 पे paused हो अब आप आगे बढ़ोगे step in करोगे एक चीज में अब आप देख रहे हो name में ABC आ गया इस.name में john आ गया name में ABC से लिए आया क्योंकि वो उपर से आया अभी हम उपर पहली line पे ही है उससे जस्ट पहले है और इस.name क्या होता है वो एक तरह से object का name लेता है तो name तो john है object का उसका reference अलग है अब next line execute होगी जब हम एक और बार step in प्रेस करेंगे और उससे क्या होगा यह john name में चला जाएगा यहाँ पर आप देख रहे हो तो यह दोनों value अलग है एक और बार step in प्रेस करते है यहाँ पर आप देखोगे john john दोनों equal होगे जो होना भी था क्योंकि this.name की जो value थी john वो आपने name में पास कर दी तो आगे पास हो कोई वो ही return value में अब दिखाई दे रही है तो एक तरह से आप देख पा रहे हो कि code कैसे execute हो रहा है एक करके एक step पे अब आप वापस पीछे जाते हो तो यह एक और get name यहाँ पे आ गया है तो यहाँ यह blank हो गया वापस get name पे actually हमने code थोड़ा सा गडबर लिख दिया है आप देख रहे होगे get name वापस से क्योंकि हमने get name के अंदर person.get name लिख दिया है तो मैं यह एक जो extra get name है यह हटा देता हूँ और फिर से एक बार हम इसका execution चेक करते है तो आप चाहे तो उतना complex भी रख सकते हो interest हो आपका कि क्या होता है लेकिन अभी के लिए इतना काफी है हमारे वीडियो में एक बार फिर से इस चीज को run करते हैं तो में name और this.name दोनों empty एकदम blank दिखाई दे रहे हैं step in करते हैं abc john अलग-अलग है वापस step in करते हैं john और john दोनों same हो गए last में वापस blank हो गए और फिर log के बाद यहाँ पर यह चीज प्रिंट हो गई होगी console में पूरा program हमारा चल गया है तो इस तरह से आप use कर सकते हो थोड़ा सा और example change करते हैं इसमें मैं constant एक array बना रहा ह रहता अगर कुछ गड़बड हो जाए तो तो मैं एक simple for loop बना रहा हूं जिसमें where i equal to 0 और less than 2 i++ ऐसा कुछ ले रहा हूं मैं और यहाँ पर मैं fruits i एके करके element print कर रहा हूं तो अब refresh करेंगे code change हो गया console में apple banana john क्योंकि 2 से less है तो grapes नहीं print हुआ है तो आप समझ सकते हो for loop है but i की इस वक्त क्या value होगी क्योंकि यह for loop पूरा चल चुका है तो i की value बढ़ गई होगी और क्योंकि मैंने where use किया है interestingly क्योंकि let तो आपको पता होगा थोड़ी देरी चलता है तो क्योंकि मैंने where use किया है तो आप वो check कर सकते हैं तो यहाँ मैं पुराने variables हटा देता हूं म अब मैं i put करूंगा तो यहाँ आपको दिख रहा है to है fruits i put करूंगा तो obviously grapes है तो यह चीज last line तक तो आगई print इसलिए नहीं होई क्योंकि for loop उसको bypass कर जाएगा तो where use करने की वज़े से यह हुगा है अब let use करोगे तो शायद नहीं आएगा क्योंकि let's का scope limited होता है तो मैं यहाँ पे भी एक breakpoint put करता हूँ अब console में हम देखते हैं क्या हो रहा है सबसे पहले i zero है apple आ रहा है और यही चीज console में आपके पास चली गई next आप यहाँ पे गए तो अब देख रहे हो हलका सा highlight है i plus plus पे यानि अब यह plus वाला line चलने से पहले यह रुका हुआ है एक और step in करोगे यह line चल जाएगी तो अब i one हो गया अब यह आप देखोगे तो less than पे रुका हुआ है एक और बार चलाओगे तो अब यह सीधे नीचे आ गया तो यहाँ पे आपका यह बनाना इस तरह से print हो गया एक और बार करोगे i plus plus पे आ जाएगा यह अभी execute नहीं हुआ है एक बार और करोगे execute हो गया अब यह less than पे आएगा less than के आते ही console पे नहीं जाएगा क्योंकि condition match नहीं हो रही तो next पे click करोगे तो वो सीधे यहाँ log पे आ जाएगा तो i plus तो होगा पर वो log पे आ जाएगा और वो चीज प्रिंट हो जाएगी अब मैं एक error create करता हूँ यहा i plus plus में put कर देता हूँ तो थोड़ा और interesting हो जाएगा हमारा code तो आप देखरों के विल apple print हो रहा है क्यों क्योंकि i plus plus से दोनों चीज skip हो गई एक साथ दो बार increment हो गया एक उपर से एक अंदर से इस चीज को track करने के लिए हम क्या करेंगे वापस है i zero है apple है पर एक और बार i plus plus की वज़े से one हो गया है तो जैसे step in करोगे तो condition पे अब गया है condition पे जाते वक्त इसकी already value 2 है जो 2 से less नहीं है तो सीधे skip कर जाएगा क्योंकि जो पहली value थी बस वही print हुई और आप सीधे for loop से बाहर चले गए तो इस तरह से कोई भी complex code को आप track कर सकते हो breakpoint से watch से scope से यहाँ पे नीचे call stack वगरे भी है यह दोनों उपर जो buttons हैं यह भी आप use कर सकते हो अगर आपको वापस निकलना हो function से यह उनका opposite यह और call stack जो आप नीचे देख रहे हो यह काफी interesting है जैसे इस पे हम put करते हैं तो आप अब run करके देखो पूरा तो अब भी call stack में anonymous क्योंकि next में आप देखो get name में हम आ गए क्योंकि get name एक named function है और anonymous उसके नीचे है मतलब parent सबसे नीचे child उसके उपर इस तरह से चलता है call stack अब get name में हम अभी भी है ठीक है जब next line पे मैंने step in किया है क्योंकि मैं अभी उसी line में return वाली में एक और बार प्रेस करूंगा तो मैं get name से बाहर चला जाऊंगा थोड़ा सा और complex करते हैं ताकि आपको call stack का funda समझ जाए क्योंकि अगर आप programming किसी भी language में समझते हो तो आपको call stack पता होगा कि किस तरह से एक function फिर दूसरा function stack में कैसे arrange होते हैं ये काफी core computer science fundamental है पर इसको आप यहाँ पे check कर सकते हो तो मैंने get your name ए यहाँ run करूँगा जो कि वैसे global variable को ही ला रहा है और थोड़ा सा complex और हो गया तो अब क्या होगा देखते हैं सबसे पहले यहाँ paused है anonymous पे अब देखोगे get your name सबसे जो internal function है वो call हुआ है इसे भी पता लगता है programming किस तरह से right to left या left to right कैसे चलती है सबसे पहले अंदर वाल get name में आ गए तो एक एक level उपर यह functions पे जाता जाएगा execute सारे execute return कर देंगे तो यह पुरा आपका program चल जाएगा एक final चीज हम देखते हैं कि यहाँ for loop में आप एक debugger भी लिख सकते थे suppose आप यह breakpoint manually नहीं लगाना चाते तो यह debugger आपको यह pause कर देगा जहाँ पे आप यह value भी check कर सकते हो वैसे value आप scroll मतलब जब breakpoint खुद से लगाते हो तब भी check कर सकते हो कि CPA भी आप scroll करते हो जब जैसे eye पे गया तो मैं इस वक्त one value है जो मैं वैसे watch में देख रहा था fruits पे मैं पूरे पे scroll करके देख रहा हूँ उसको select करके कि इसमें अभी banana value है तो आप एक तरह से कभी भी running program को pause कर सकते हो debugger से आप manually put कर सकते हो जब आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि breakpoint कहां put करें क्योंकि काफी बड़े programs में कई बार क्या होता है कि आपको पता ही नहीं हो फाइल कहां है या आप से open नहीं हो रही है या जो भी reason हो सकता है तो आप debugger direct भी put कर सकते हो तो इस channel पर हम देखते हैं interesting code concepts और उनके example codes अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो subscribe कीजे